सो गाइस, सोते वक्त सपने तो आपको भी आते होंगे, पर अगर वो सपना इतना डरावना और खतरनाक है जो आपको मारने तक की हिम्मत रखता हो एंड आप चाह के भी उस सपने से बाहर कभी नहीं निकल सकते, तो उस सिचुएशन में आप क्या करोगे? सो, उसी सिचुएशन पे बेस्ड ये movie conjuring kannappan, जो कि फाइनली हिंदी में रिलीज हो चुकी है एंड आप इसे नेटफ्लिक्स के ऊपर देख सकते हो, जहाँ movie की ड्यूरेशन आपको दो घंटे बीस मिनट के आसपास देखने को मिलती है। सो आइए बात करते हैं movie की story line के बारे में कि movie आपका पूरा टाइम डिजर्व भी करती है कि नहीं। Conjuring Kannappan movie story line follow करती है एक आम आदमी kannappan की, जो कि बनना चाहता है एक गेम डिजाइनर, जिसके लिए वो कंपनियों में इंटरव्यू भी देता है बट वो सेलेक्ट नहीं होता। एक दिन सुबह जब उसके घर में पानी नहीं होता तो मुंह धोने के लिए वो पास की कुएं में जाता है, जहां उसे एक गुड़िया मिलती है, या मैं कहूँ एक श्रापित ड्रीम कैचर जिसके आसपास पंख लगे होते हैं एंड जो कोई भी उन पंखों को तोड़ता है तो वो उस श्रापित ड्रीम कैचर के पंजे में फंस जाता है। एंड ये गलती kannappan ने कर दी, जिसकी वजह से जब भी वो सोता है तो वो एक भयानक सी दुनिया में चल जाता है एंड उस दुनिया में अगर उसे कुछ भी होता है तो उसका इफेक्ट उसकी प्रेजेंट की लाइफ में भी होगा। एंड इन सारी चीजों से बचने के लिए वो किसके पास जाता है एंड कौन कौन उसके साथ इसी चीज में फंस जाते हैं वो आपको movie देख के पता चलेगा। एंड क्या वो उस ड्रीम कैचर की दुनिया में फंसे हुए भूतों से भी लड़ पाते हैं कि नहीं, उसके लिए आप movie जरूर देखना। एंड ऑल्सो movie में आपको कॉमेडी सीन्स भी देखने को मिलते हैं जो कि आपको एंटरटेन जरूर करेंगे। सो, बात करूं मैं अपनी कि ये movie मुझे पर्सनली कैसी लगी, तो movie की story line वाकई में बहुत ज्यादा अच्छी थी, जहां आपको एक यूनिक कंसेप्ट देखने को मिलता है बट नॉट गुड रिप्रेजेंटेशन, जिसकी वजह से they lose the interest from the audience side. And दूसरी साइड movie में हॉरर सीन्स भी इतने इफेक्टिव नहीं है, बट वो स्क्रीन पे आते हैं तो आपको डर का एहसास तो होता ही है। एंड ऑल्सो मैं बात करूँ कॉमेडी सीन्स की, जहां हमने साउथ और बॉलीवुड की तरफ से इतने हॉरर कॉमेडीज वाली movie देख ली है, जिसकी वजह से इस movie के कॉमेडी सीन बिल्कुल भी असर नहीं करते, बट movie का कंसेप्ट अच्छा था, जिसकी वजह से ये movie अच्छे और बुरे के बीच में लटकी हुई है। So yes, this movie deserve your one time watch. And movie में आपको हॉरर सीन्स देखने को मिलते हैं जो कि हाँ डरावने तो हैं, सो यू कैन डिसाइड किसके साथ देखने और किसके साथ नहीं। सो अगर आपने ये movie देख ली है तो मुझे comment करके जरूर बताना कि क्या आपके पॉइंट ऑफ व्यू इस movie को लेके। एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना एंड इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करना एंड और भी रिव्यूज के लिए देखते रहिए watch elbido।